ब्रह्मदक्षाश्विदेवेश भरद्वाज पुनर्वसु हुताश हुताशवेशचरक प्रभृतिभ्यो नमो नमः। अभी हम पन्नरुपीयम् इन्द्रियम ये जो अध्याय है इसका अध्ययन करने वाले हैं। यह अध्याय अत्यंत महत्व का है क्योंकि इसमें कुछ विषयों का, जो विषयों का वर्णन किया है इसके ऊपर और काम करने की जरूरत है। कई जगह पे जहां पे फैसिलिटीज अवेलेबल है वहां पे इस अध्याय पे ऊपर काम होना बहुत बहुत आवश्यक है। कई बार ऐसा होता है कि काम करने की इच्छा होती है पर फैसिलिटीज नहीं मिलती। जैसे हमारे, मैं जिस प्राइवेट कॉलेज में करता हूं या मैं जहां पे हूं वहां पे हम काम नहीं कर सकते क्योंकि इतनी सारी फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है। पर जामनगर, जयपुर, बी एच यू या साउथ इंडिया के जो कॉलेजेस है वहां पे इस प्रकार की फैसिलिटीज अवेलेबल है, तो वहां पे ये काम होना अत्यंत आवश्यक है। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि ये जो अध्याय है पन्न रूप, पन्नरुपीय अध्याय, इसके ऊपर काम होना बहुत आवश्यक है। इसको पन्न रूप क्यों कहा है? क्योंकि ये पन्न रूपम मतलब पन्नता, पन्न का अर्थ है नष्ट हुआ, पन्नरुपीयम मतलब नष्ट हुआ रूप, जिसका रूप नष्ट हुआ है उसको पन्न रूप कहा जाता है। इसकी टीका कही है कि व्याधि रूपानंतरम वेदना उपद्रव उद्दिष्ट में यह वर्णन हुआ है। यह वर्णन करने पर छाया और प्रतिछाया के रूप ऐसे जो अरिष्ट है जिसमें छाया और प्रतिछाया नष्ट हो जाती है, उनका रूप नष्ट हो जाता है, ऐसे पन्नरूपी अध्याय का हम वर्णन करेंगे। अब यहाँ पे टीका है नीचे प्रथम सूत्र के, पन्नरूपामिति नष्ट रूपाम, ऐसे टीका है जिसके रूप नष्ट हुआ है, ऐसे जो घटक है, ऐसे छाया और प्रतिछाया, इनका वर्णन इस अध्याय में कहा, कहा गया है। यह अत्यंत महत्व का विषय है, विस्तार करने का प्रयास मैं करूंगा जरूर। दृष्ट्याम यस्य विजानीयात पन्नरूपाम कुमारिकाम प्रतिच्छायाम अभि अभियक्ष्णो नैनम इच्छेत चिकित्सितम। अगर वैद्य रुग्ण का परीक्षण करते समय उसको आंखों का परीक्षण कर रहे हैं और उसके आंखों में जो काली आ, मतलब जो कृष्ण व कृष्ण भाग होता है जिसको कॉर्निया कहा जाता है, उसमें जो प्रतिबिंब पड़ता है, जो प्रतिच्छाया पड़ती है, वो अगर वैद्य को अपनी खुद की प्रतिच्छाया उस रुग्ण के कुमारिका पर, कुमारिका मतलब जो काली जिसको जो कॉर्न कॉर्निया है, इसके ऊपर वैद्य को अपनी खुद की प्रतिच्छाया नहीं दिखाई दी तो समझिए कि ये वैद्य अब मृत्यु होने वाला है, इसकी चिकित्सा नहीं करनी चाहिए। दृष्ट्याम यस्य विजानीयात पन्नरूपाम कुमारिकाम, कुमारिका में प्रति वैद्य को अपनी खुद की प्रतिच्छायाम पन्नष्ट पन्नरूपाम नष्ट हुई प्राप्त होती है, मतलब उसके आंखों में आंखों में जो काली पुतली होती है या फिर जिसको कॉर्निया कहते हैं, इसके ऊपर वैद्य को अपनी प्रतिच्छाया नहीं दिखाई देती है तो समझिए कि ये रुग्ण अब मृत्यु होने वाला है।
ज्योत्स्नाया तपे दीपे सलिलादर्शयो अपि अपि अंगेषु विकृता यस्य छाया प्रेता तथैव च। उसी प्रकार से जिस व्यक्ति की ज्योत्स्ना में, ज्योत्स्ना मतलब चांदनी, चांदनी में या आतप में मतलब धूप में, दीप में, दीप लगाने के बाद में जो प्रतिच्छाया, जो सावली पड़ती है, जिसको परछाई कहते हैं, सलील में, पानी में अगर जो प्रतिबिंब दिखाई देता है और आदर्श मतलब आईने में जो दिखाई देता है, वो जो दिखाई देता है, जो छाया प्रतिछाया है, वो अगर विकृत दिखाई देती होगी, मतलब हीन या अधिक अंग से या विकृत दिखाई देती होगी, तो समझिए कि वो प्रेत हो चुका है। मतलब वो पहले आतुर होना चाहिए और अनिमित्त बिना किसी कारण के उसकी ये छाया और प्रतिछाया विकृत होती दिखाई देती है, तो समझिए कि वो अभी वो ठीक होने वाला नहीं है। अब किसी मेले में जाते हैं हम, तो मेले में एक ऐसा एक रहता है कि कई प्रकार के आईने रहते हैं, जहां पे हम छोटे दिखते हैं या बड़े दिखते हैं या ऊंचे दिखते हैं या गाल बड़े दिखते हैं या नाक बड़ी दिखती है, ऐसे अलग अलग प्रकार के आईने लगाए होते रहते हैं और जाके हम बहुत हंसते हैं वहां पे। अगर ऐसी प्रतिछाया या छाया आईने में अब बिना किसी कारण दिखाई दे रही है या पानी में दिखाई दे रही है या चांदनी में जो परछाई दिखाई देती है, धूप में जो परछाई होती है या दीप का दीप लगाने के बाद जो परछाई होती है, वो गलत या विकृत पद्धति से दिखाई देती है, तो समझिए कि कहीं ना कहीं तो कुछ गड़बड़ है या रुग्ण ठीक नहीं होने वाला। वो किस प्रकार से होती है, उसकी विकृति किस प्रकार से है, वो आगे के सूत्र में है। छिन्ना, भिन्ना, आकुला, छाया, हीना वा अपि अधिका अपि वा, नष्टा तन्वी दुधा छिन्ना, विकृता विशिराचया। छिन्ना मतलब फटी हुई, बीच में फटी हुई दिखाई दे रही है। भिन्ना टुकड़ों में दिखाई दे रही है। आकुला, आकुला मतलब दिखाई, निश्चित दिखाई नहीं दे रही है, टेढ़ी मेढ़ी दिखाई दे रही है। हीना मतलब जितना व्यक्ति है उससे हीन छाया दिखाई दे रही है। अभी अधिका ज्यादा बड़ी मात्रा में दिखाई दे रही है। नष्टा बिल्कुल नहीं दिखाई दे रही है। तन्वी पतली दिखाई दे रही है, मतलब एकदम दिख, मतलब है या नहीं ऐसा कहने की जरूरत है, ऐसी ऐसी दिखाई दे रही है। द्विधा छिन्ना दो भागों में भेद करके दिखाई दे रही है। और विकृता विशिरा मतलब सिर नहीं दिखाई दे रहा है, बाकी शरीर की छाया दिखाई दे रही है, ऐसे अगर दिखाई देती है। एताः च अन्याश्च, ऐसे भी कोई अन्य और विकृतियां जो याश्च कश्चित प्रतिच्छाया सा विगर्हिता, ऐसे भी कोई प्रतिच्छाया की जो विकृति दिखाई देती है वो विगर्हिता मतलब विकृत है। सर्वां मुमूर्षुताम नेयाम न चेत लक्ष्य निमित्ता, ये सभी मुमूर्षु के लक्षण है। मुमूर्षु का अर्थ है मृत्यु को प्राप्त होने वाला व्यक्ति, उसके ये लक्षण है। न चेत लक्ष्य निमित्ता, ये लक्ष्य निमित्ता विकृति नहीं है। लक्ष्य निमित्ता क्या है यह हमने प्रथम अध्याय में देखा था। लक्ष्य निमित्ता विकृति का अर्थ है जिसके हेतु प्राप्त होते हैं और चिकित्सा से जो शांत होता है। जो भी कोई विकृति दिखाई देती है रुग्ण में उसके हेतु प्राप्त होते हैं।
और फिर treatment करने पर वो ठीक होते हैं, इस विकृति को लक्ष्य निमित्त विकृति कहते हैं, जिसको निदान स्थान में वर्णन किया गया है। अब आगे, संस्थानेन प्रमाणेन वर्णेन प्रभया तथा छाया विवर्तते यस्य स्वस्थोपि प्रेत एव सहा। जिसके संस्थान, संस्थान मतलब लक्षण, संस्थान मतलब आकृति, आकृति प्रमाण मतलब उसका प्रमाण क्या है शरीर का, वर्ण और प्रभा और छाया, ये पांच घटक जिसके प्रेत का अर्थ है जो मृत व्यक्ति हो चुका है उसको प्रेत कहते हैं संस्कृत में। जो मृत हो चुका है, जिसका, जिसको, जिसका चैतन्य चला गया है, उसको संस्कृत में प्रेत कहा जाता है। संस्थान मतलब आकृति, प्रमाण, वर्ण, प्रभा और छाया, ये जिसके विवर्तते, विवर्त की टीका गंगाधर जी ने की है, रूपांतरत्वेन वर्तते, मतलब जिसका, जिसकी आकृति विपरीत दिखाई दे रही है, प्रमाण विपरीत दिखाई दे रहा है, जिसका वर्ण विपरीत दिखाई दे रहा है, जिसकी प्रभा विपरीत दिखाई दे रही है और जिसकी छाया विपरीत दिखाई दे रही है, वो व्यक्ति अब प्रेत है ऐसा समझिए। स्वस्था अपि, वो स्वस्थ लग रहा होगा पर उसके अंदर कुछ न कुछ संप्राप्ति चल रही होगी और बिना किसी आतुर के ये विकृतियां, अनिमित्त विकृति उत्पन्न होती है, तो वो अभी मृत्यु होने वाला है ऐसा समझिए। यहाँ पे वर्ण की विकृति प्रथम अध्याय में वर्णन की गई है। अब आगे बताते हैं संस्थान क्या है। संस्थानम आकृति ज्ञेया, संस्थान मतलब आकृति, वो दो प्रकार की होती है, सुषमा विषमा च। सुषमा की टीका है अविकृता शोभन रूपा, जो अच्छी आकृति है, अच्छी आकृति दिखाई देने वाली, और विषमा मतलब नाति शोभना, जो विकृत है, इसको विषमा कहते हैं। ये दो प्रकार की संस्था मतलब आकृति के प्रकार है। मध्यम अल्पम महच्चोक्तम प्रमाणम त्रिविधम नरम। प्रमाण तीन प्रकार का है, मध्यम, अल्प और महत, ये तीन प्रकार का प्रमाण है। तो प्रति प्रमाण संस्थाना जलाद आदर्शात आतप जल आदर्श आतपादिषु छाया यास प्रतिछाया छाया वर्ण प्रभाश्रया, मतलब वर्ण और प्रभा संस्थान, प्रमाण और संस्थान, प्रति प्रमाण और प्रति संस्थान, मतलब प्रमाण के अनुरूप और संस्थान के अनुरूप जल में आदर्श मतलब आईने में, और आतपादिषु, आतप मतलब धूप में, या ज्योत्सना मतलब जो चांदनी है उसमें, ऐसे जिसमें जो छाया दिखाई देती है, जो प्रति प्रमाण और प्रति संस्थान होती है, उसको प्रतिछाया कहते हैं। ये प्रतिछाया की व्याख्या है। ये छाया ही है, मतलब ये प्रतिछाया और जो छाया है उसको प्रतिछाया कहते हैं। जो छाया प्रति प्रमाण, प्रति संस्थान, आईने में, जल में, आतप में दिखाई देती है, जिसको हम परछाई कहते हैं, उसको संस्कृत में प्रतिछाया कहते हैं। और छाया क्या है? जो वर्ण प्रभाश्रय, ये जो छाया है ये वर्ण और प्रभा के आश्रित है। मतलब पांच प्रकार के वर्ण और प्रभा, ये पंचविध होती है, उसका वर्ण आगे किया है। चक्रपाणि ऐसा कहते हैं, छाया तु या पंचविधा सा वर्ण प्रभाश्रया वर्ण प्रभा सह चरिता उपलभ्यता, मतलब वर्ण और प्रभा के साथ वो दिखाई देती है। अब आगे उसका वर्णन करते हैं, खादीनाम पंच पंचानाम छाया विविध लक्षणा। अब महाभूतों के अनुसार पांच प्रकार के उसके लक्षण बताए हैं। नाभसी निर्मला नीला सस्नेहा सप्रभेवच, मतलब नाभसी छाया कौन है? जो निर्मल है, जिसमें किसी भी प्रकार का मल दिखाई नहीं देता। नीला है, किंचित नीलवर्णी है, सस्नेह है और सप्रभा है, प्रभा के साथ दिखाई देती है, वो नाभसी है। रुक्षा शावारुणा यातु वायवी सा हत प्रभा। रुक्षा मतलब, अ, जो रुक्ष दिखाई देती है, शाव मतलब किंचित काले रंग की दिखाई देती है, अरुणा मतलब काला रंग का और लाल रंग का मिश्र, उसको अरुण वर्ण कहते हैं, ऐसे दिखाई देती है। और हत प्रभा जिसमें प्रभा नहीं है, उसको वायवी छाया कहा जाता है। विशुद्ध रक्ता तु आग्नेयी दीप्ताभा दर्शन प्रिया, जो आग्नेयी है वो कैसी है? विशुद्ध रक्त जैसी दिखाई देती है, लाल लाल वर्ण की जैसी दिखाई देती है। दीप्ताभा मतलब वहां पे प्रभा है, दीप्त प्रभा है, और दर्शन प्रिया देखने के लिए अच्छी लगती है। शुद्ध वैडूर्य विमला सुस्निग्धा चांबसी मता, जो शुद्ध वैडूर्य मणि के तरह दिखाई देने वाली, विमल और स्निग्ध और अंबसी, वो अंबसी है। स्थिरा स्निग्धा घना श्लक्षणा श्यामा श्वेता च पार्थवी। पार्थवी कौन है? तो जो स्थिर है, स्निग्ध है, घन है, श्लक्ष्ण है, श्याम वर्ण की है या फिर श्वेत वर्ण की है, ये पार्थवी है। अब मैं इसका अभी तक सूत्र ही पढ़ रहे, इसका अभी तक, अ, विस्तार नहीं किया है। यहां पे पांच प्रकार की महाभूतों के अनुसार से छाया बताई है। What is छाया, इसका हमें विवरण करना चाहिए। इसमें से आगे कहते हैं कि ये जो चार वायवीय छोड़ के चार जो छाया है, अंबसी मतलब अंबसी, अग्नि, पार्थवी और नाभसी, ये स्वस्थ व्यक्ति में दिखाई देती है। मतलब आप मुझे देख रहे हो तो इस चार में से कोई एक प्रभा, एक छाया आपको दिखाई देती होगी। अगर मैं आपको देखूंगा तो इन चारों में से कोई एक में आपको, आप में ये छाया दिखूंगा। शैडो is प्रति छाया।
शैडो is प्रतिच्छाया। और छाया मतलब मैं जब आपको देखता हूं तो आपके शरीर का जो वर्ण है और जो प्रभा है, इसके साथ मुझे ये अगर लक्षण मिलते होंगे तो उसको छाया कहते हैं। इसको अंग्रेजी में क्या कहेंगे मुझे नाम नहीं पता, पर वर्ण और प्रभा के साथ जो मुझे लक्षण आपके, आपके तरफ देखने के बाद मुझे प्राप्त होते हैं उसको छाया कहते हैं। इसकी व्याख्या आगे की है, अभी तक विषय पूरा नहीं हुआ है, एक एक करके देखते हैं हम। अब प्रभा क्या है वो आगे वर्णन किया है। वायवी गर्हिता त्वासाम, इसमें से वायवीय जो छाया है वो गर्हित मतलब निंदित है। चतस्रासु सुखोदया, बाकी के चार जो है वो सुखोदय है, मतलब क्या, वायवीय जो छाया है वो अरिष्ट में, आतुर में दिखाई देती है, और बाकी के चार छाया ये प्राकृत अवस्था में स्वस्थ व्यक्ति है, तो वो अरिष्ट के सूचक नहीं है। सिर्फ वायवीय छाया ये आतुर में दिखाई देती है। वायवी तो विनाशाय, अकस्मात उत्पन्ना विनाशाय होती है वायवीय, तो वो विनाशाय है। और क्लेशाय महती, अगर वो सहज है मतलब जन्मजात अगर उसके पूरे आयु में को सहन करना पड़ेगा। Yes, aura, aura, aura is a Prabha, aura is a, हाँ ऑरा छाया वो कह सकते हैं क्योंकि प्रभा का अर्थ आगे दिया है। Yes doctor Bhagwat ma'am, doctor Anvekar ma'am, yes aura कह सकते हैं इसको। तो इस प्रकार से पांच प्रकार की छाया वर्णन की है। और नहीं, कॉम्प्लेक्शन is a वर्ण, कॉम्प्लेक्शन is not Chhaya, complexion is a ये वर्ण में आता है। तो अब आगे कहते हैं, आगे, आगे का विषय सुनिए पहले। स्यात् तेजसी, उसमें से जो तेजसी है छाया, मतलब आग्नेय छाया है, इसको प्रभा कहते हैं। ओनली आग्नेय छाया को प्रभा कहते हैं। सा सप्तविधा, वो सात प्रकार की है, मतलब छाया पांच प्रकार की है, उसमें से जो तेजस है उसको प्रभा कहते हैं। और प्रभा सात प्रकार की है, वो है रक्ता, पीता, सीता, शावा, हरिता, पांडुरा, असीता। मतलब रक्ता मतलब लाल रंग की, पीता मतलब पीले रंग की, सीता मतलब सफेद रंग की, शावा मतलब किंचित सावले रंग की, हरिता मतलब हरे रंग की, पांडुरा मतलब शुभ्र वर्ण की, अत्यंत शुभ्र, जो पांडु वर्ण में, जो एनीमिया में उत्पन्न होता है, जो पांडु रोग में उत्पन्न होता है। और असीता मतलब काले रंग की। तासाम यहाँ स्यु विकासिन्यः, उसमें से कौन अच्छी है कि जो विकासिनी धीरे धीरे फैलती है, धीरे धीरे फैलती है, स्निग्धा स्निग्ध दिखाई देती है, विपुलाशया और अच्छे योग्य मात्रा में दिखाई देती है, ता प्रभा शुभा, प्रभा मतलब औरा, तेजसीय छाया मतलब प्रभा, ता शुभा वो शुभ है, रूक्ष मलिनः जो सुखी सुखी दिखाई देती है, मलिन युक्त दिखाई देती है और संक्षिप्ता अल्प दिखाई देती है, वो अशुभोदया, अशुभोदय की टीका है, अकस्मात उत्पत्ति है मरणोदय, वो मरणोदय है। अब आगे उनकी व्याख्या बताई है। वर्णम आक्रामते छाया, वर्णम आक्रामती छाया मतलब आक्रामती की टीका है, वर्ण न उपलभ्यते, और गंगाधर कहते हैं वर्णम आक्रमति इति मलिनी करोति, छाया मतलब जो वर्ण को मलिन करती है, मतलब दिनी ठीक से दिखाई नहीं देती, उसको छाया कहते हैं। छाया ये वर्ण को आक्रमित करती है। प्रभा वर्ण प्रकाशिनी, प्रभा ये वर्ण को प्रकाशित करती है। आसन्न लक्ष्य छाया, छाया नजदीक से दिखाई देती है। आसन्ना लक्ष्यते छाया, ये दूर से नहीं दिखाई देगी। छाया ये आसन्ना लक्ष्यते, भा प्रकृष्टा प्रकाशते, भा जो है, जो ऑरा होता है वो दूर से भी दिखाई देता है। नाश्छायो ना प्रवाह कश्चित विशेषा चिन्हयन्ति तु, ऐसा कोई भी रुग्ण नहीं, ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है, रुग्ण छोड़ दीजिए, ऐसी कोई भी व्यक्ति नहीं है जो बिना छाया के नहीं होता, बिना प्रभा के नहीं होता। मतलब हर जीवित व्यक्ति में छाया और प्रभा उप-, उपस्थित होते ही है। विशेषा चिन्हयन्ति, और उनके जो विशेष चिन्ह है, शुभ अशुभो नृणाम शुभ शुभोत्पत्तिम, उसके जो शुभ और अशुभ चिन्ह जो वर्णन किए हैं वो काले छाया प्रभाश्रया, वो समझना चाहिए। काले मतलब परिपाक काले, मृत्यु के समय इन छाया और प्रभा के जो शुभ और अशुभ लक्षण प्राप्त होते हैं वो वैद्य ने समझना चाहिए। अब आगे कहते हैं, अब यहाँ छाया और प्रभा का अधिकार खत्म होता है। अब इसके अनुसार उसी के पद्धति से, उसके नजदीक, उसके अधिकरण से जो जुड़े हुए ऐसे कुछ और अरिष्टों का आगे वर्णन करते हैं। वो आगे एक एक सूत्र में एक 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 अरिष्टों का वर्णन है। यहाँ पे छाया और प्रभा का अधिकरण खत्म हुआ। मैंने विस्तार करने का प्रयास किया है। छाया ये वर्ण को आक्रमित करती है, मलिन करती है, प्रभा वर्ण का प्रकाशन करती है। छाया नजदीक से दिखाई देती है, प्रभा दूर से भी दिखाई देती है। छाया पांच प्रकार की है महाभूतों के अनुसार। उसमें से जो जल आदर्श।
है। वो सात किए उसके प्रकार वर्णन किए हैं। यहाँ पे इसका अधिकर अधिकरण खत्म हुआ। अब आगे सूत्र नंबर अठारह, कामला अक्ष्णोः मुखम पूर्णम शंखयोर मुक्त मांसता संत्रासश्च उष्णगात्रत्वम यसतम परिवर्जयेत, जिसके आँखों में कामला है, मतलब पहले वो रुग्ण कामला से ग्रस्त है, अक्ष्णोः दोनों नेत्रों में कामला है, इसका अर्थ टीकाकार ने दिया है पीताक्षत्वम, मतलब उसको कामला व्याधि है और उसके दोनों नेत्र अत्यंत पीतवर्णी है, उसके साथ मुख पे शोथ है, मुखम पूर्णम, मुखम मांसम पूर्णम, मतलब मुख पे ज्यादा मांस मतलब शोथ उत्पन्न हुआ है। शंखयोर मुक्तता, शंख प्रदेश जो है वो मांसहीन प्रतीत होता है और उसके साथ संत्रासहा, उसको बहुत तकलीफ हो रही है और उष्ण गात्रत्वम, शरीर अत्यंत संतप्त हो चुका है, ऐसे व्यक्ति को छोड़ देना चाहिए। ये कामला का उपद्रव उपद्रव स्वरूप में उत्पन्न होते हैं। उत्थाप्यमानः शयनात् प्रमोहम याति यो नरः मुहुर्मुहुर न सप्ताहम स जीवति विकत्थनः। ये और एक दूसरा अरिष्ट है कि उत्थाप्यमानः, उत्थाप्यमान ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, मतलब सो के उठने वाला जो व्यक्ति नींद से अभी उठ, उठ रहा है, ऐसे समय में उसको बार बार प्रमोह उत्पन्न होता है, मतलब उसको समझ में नहीं आता है कि क्या हो रहा है, वो बार बार मोहग्रस्त होता है या फिर जो बार बार आ, क्या कहते हैं बेहोश हो जाए। ऐसे समय में मुहुर मुहुर अगर ये सात दिन तक चलता रहा मुहुर मुहुर, तो समझिए कि इसका जीवन अब शेष बचने वाला नहीं है। विकत्थनः मतलब ये अत्यंत गलत या अत्यंत गंभीर अवस्था है। संसृष्टा व्याधयो यस्य प्रतिलोम अनुलोमगाः व्यापन्ना ग्रहणी प्रायः सह अर्धमासम न जीवति। मतलब यहाँ पे अर्धमास का काल बताया है कि अगर लक्षण उत्पन्न हुए तो अर्धमास मतलब पंद्रह दिन के अंदर वो व्यक्ति मरने वाला है। क्या लक्षण है? संसृष्टा व्याधयः मतलब जिसमें कई दोषों के, तीनों दोषों के संसृष्ट मिश्रित लक्षण मिलते हैं, ऐसे व्याधियों में प्रतिलोम और अनुलोम मतलब ऊर्ध्व मार्ग से शुरू होने वाला या और अधो मार्ग से होने वाला, ऐसे दोनों प्रकार उसमें मिलते हैं। और उसके साथ जिसकी ग्रहणी व्यापन्न है, ग्रहणी विकृत हुई है, ऐसे रुग्ण को पंद्रह दिन के अंतर्गत मृत्यु आने वाली है। उभयगत रक्तपित्त जो है उसका वर्णन इसी प्रकार से है। रक्तपित्त के निदान में हमने देखा है कि जहां पे ऊर्ध्व मार्ग से भी और अधो मार्ग से भी एक समय में रक्तपित्त शुरू हो जाता है तो वो व्यक्ति असाध्य होता है। अब आगे, उपरुद्धस्य रोगेण कर्षितस्य च अल्पम अश्नतः बहुमूत्र पुरुषम स्यात् यसतम परिवर्जयेत। उपरुद्धस्य कर्षितस्य अल्पमश्नतः रोगेण, जिस रोगेण मतलब जिस व्यक्ति में जिसके जिसको रोगी है, जो व्याधित है, ऐसा व्यक्ति अल्प भी आहार खाता है, कम आहार खाता है, फिर भी अति मात्रा में मूत्र और अति मात्रा में पुरुष उत्पन्न होता है, तो समझिए कि ये असाध्य लक्षण है। पहले वो गंभीर गंभीरता से व्याधित होना चाहिए। आगे है उल्टा लक्षण बताया अब आगे, दुर्बलो बहुभुंक्ते प्राग भुक्तात अन्न मातुरः अल्पमूत्र पुरुषश्च यथा प्रेता तथैव सः। जो दुर्बल व्यक्ति मतलब व्याधिग्रस्त है, बहुभुंक्ते प्राग भुक्तात अन्न मातुरे, मतलब जब वो स्वस्थ था तब उस समय में, स्वस्थ होने के समय में जितना आहार खाता था उससे ज्यादा आहार वो आतुर अवस्था में खा रहा है, और इतना आहार खाकर भी वो दुर्बल है। ये अर्थ प्रथम पंक्ति का है। दुर्बलो प्राग भुक्तात अन्नम आतुरः बहुभुंक्ते, मतलब स्वस्थ व्यक्ति स्वस्थ अवस्था में जितना आहार खाता था उससे ज्यादा आहार वो आतुर अवस्था में खा रहा है, फिर भी वो दुर्बल है। ऐसे व्यक्ति में अल्पमूत्र पुरुष उत्पन्न हो रहा है। अगर इतना आहार खाकर भी मूत्र और पुरुष अल्प प्रमाण में निर्माण हो रहा है तो वो व्यक्ति प्रेत के समान है। अब आगे कहते हैं इष्टम च गुण संपन्नम। अब ये लक्षण, ये जो अरिष्ट है, ये आहार के संबंधित अरिष्ट है। आहार के अरिष्ट, इनका समावेश आहार, जो अरिष्ट के जो 47 भाव भाव बताए हैं उसमें आहार है और आहार परिणाम ये भी एक भाव है। इन दोनों के अरिष्ट अब यहाँ पे बताते हैं। इष्टम च गुण संपन्नम अन्नम अश्नाति यो नरः शश्वच्च बलवर्णाभ्याम हीयते न स जीवति। जो व्यक्ति इष्टम मतलब योग्य हितकारक और गुण संपन्न, गुणों से संपन्न, जो आहार अष्टो आहार विधि उसके साथ आहार सेवन करता है, अन्नम अश्नाति, फिर भी उसका शश्वत धीरे धीरे बल और वर्ण हीन होता रहता है। इतना अच्छा आहार खाकर भी, इष्ट आहार हितकर आहार खाकर भी जिसका बल और वर्ण ये हीन होता रहता है, वो व्यक्ति ज्यादा काल तक जीवित नहीं रहता। प्रकूजति प्रश्वसिति शिथिलम चातिसार्यते बलहीनः पिपासार्तः शुष्कास्यो न स जीवति। जो प्रकूजति मतलब मुख से निर, विविध प्रकार के आवाज निकालता है, उसके आवाज आती है, मुख से आवाज आती है। प्रश्वसिति मतलब जो उसका श्वास प्रकृष्ट है, ज्यादा मात्रा में श्वसन चल रहा है। प्रश्वसिति का टीका दी है, अंतम श्वासम नयति मतलब जो अंदर श्वास जा रहा है उसके साथ आवाज आती है। और शिथिलम अतिसारे से उसके साथ बड़ी मात्रा में शिथिल धातु होकर वो नीचे से अतिसार के साथ जा रहे हैं। अतिसार इस क्या, अतिसार ये क्या है? धातु में जो सार द्रव है, धातुर धातुर प्रसिच्यते, वो सारा धातुगत जो द्रव भाग है वो जाता है नीचे से, उसको अतिसार कहते हैं। फिर बलहीन, उसके कारण जिसका बलहीन हुआ है, और पिपासार्तः तृष्णा लगती है, शुष्कास्यः मुख शोष है, ऐसे सारे लक्षण अगर एक साथ उत्पन्न होते हैं तो वो और वो व्याधि के उपद्रव स्वरूप में उत्पन्न होते हैं तो वो न स जीवती, वो जीवित नहीं रहता। ह्रस्वं च यः प्रश्वसिति व्याविद्धं स्पन्दते च यः मृतम एव तमात्रेयो व्याचक्षसे पुनर्वसु। आत्रेय ने, आत्रेय पुनर्वसु व्याचचक्षे, मतलब आत्रेय ने ऐसे रुग्ण देखे थे कि जिनमें बलहीन, ह्रस्वम च प्रश्वसिति, मतलब जिसका प्रश्वास ये ह्रस्व है, मतलब जो श्वास प्रश्वास है, मतलब अंदर जाने वाला जो श्वास है वो अल्प है, ऐसा रुक रुक के श्वास ले रहा है, ऐसा जिसको छिन्न श्वास कहते हैं। और उसके साथ व्याविद्धम स्पंदते, मतलब टेढ़े मेढ़े होकर चेष्टाएं करता है वो ऐसा व्यक्ति, और उसका, उसको आत्रेय क्या कहते हैं, मृतमेव, अब वो मृत होने वाला है। ऐसे रुग्ण पुनर्वसु आत्रेय ने व्याचचक से देखे थे। आगे कहते हैं ऊर्ध्वं च यः प्रश्वसिति श्लेष्मणा च अभिभूयते हीन बल वर्ण बलाहारो यो नरः न स जीवति। जो व्यक्ति बल वर्ण और आहार जिसका हीन हो चुका है, ऐसे व्यक्ति में ऊर्ध्व श्वासन लगा है। ऊर्ध्वम प्रश्वसिति, प्रश्वास लेते समय उसको बहुत जोर से श्वास लेना पड़ता है, ऊर्ध्व श्वास लगा है उसका, ऊर्ध्व श्वास श्वास का एक प्रकार है। और उसके साथ श्लेष्मणा अभिभूयते, उरस्थ श्लेष्मा का अनुबंध है, उस उरस्थ श्लेष्मा के अनुबंध से जिसको ऊर्ध्व श्वास लगा हुआ है, ऐसा जिस व्यक्ति का बल मांस आहारहीन हो चुका है वो व्यक्ति न स जीवती, ज्यादा देर तक जीवित नहीं रहेगा। ऊर्ध्वाग्रे नयने यस्य मन्ये च आर्त कंपने बलहीनः पिपासार्तः शुष्कास्यो न स जीवति। यह अगला लक्षण बताया है कि ऊर्ध्वाग्रे नयने, जिसके नयन दोनों नयन, नयने द्विवचन है, ऊर्ध्वाग्रे द्विवचन है और नयने द्विवचन है, तो दोनों नयन उसके ऊर्ध्वा ऊपर की पलकों के नीचे जाके चुके हैं। ऊर्ध्वाग्र नयन आंखें ऐसे ऊपर हो चुकी है जो नीचे नहीं आ रही है। और मन्ने आर्त कंपन, दोनों मन, मन्ने भी द्विवचन है, दोनों मन्या प्रदोषों में आर्त कंपन मतलब बार बार कंपन हो रहा है, जोर जोर से कंपन हो रहा है। बलहीन, जिसका बल ह्रास हुआ है, पिपासार्तः पिपासा भी है, और शुष्कास्यः मुखशोष हुआ है, ऐसा व्यक्ति जीवित नहीं रहेगा। यह लक्षण आईसीयू में कई बार मिलता है। यस्य गंड उपचितौ ज्वर कासौ च दारुणौ शूली प्रद्वेष्टि चापि अन्नम तस्मिन कर्म न सिद्धति। जो व्यक्ति शूली है, शूल जहां जहां पे ग्रंथ में सिर्फ शूल उत्पन्न होता वर्णन किया है तो वो हमेशा उदर शूल होता है। अगर स्पेसिफिक जगह का शूल बताते हैं, बताना चाहते हैं तो वो वर्णन करते हैं कि पृष्ठशूल, शिरशूल, नेत्रगत शूल, संधिगत शूल ये बताते हैं। पर जहां जहां सिर्फ शूल वर्णन किया है वो उदर शूल का वाचक होता है। तो जो शूली प्रद्वेष्टि च अन्नम, जिसके उदर शू, उदर में तीव्र शूल है, जो अन्न का तीव्र द्वेष करता है, मतलब उसको आहार सेवन करने की इच्छा नहीं है, ऐसे व्यक्ति को गंड उपचितौ, दोनों गंड प्रदेश ये ऊपर आ चुके हैं, शोथ दारुणौ, दारुण ज्वर और दारुण कास उत्पन्न हुआ है, ऐसा ही लक्षण सन्निपातिक ज्वर में भी है। वो व्यक्ति उसको किसी भी प्रकार का कर्म सिद्ध नहीं होगा। आगे है लक्षण व्यावृतम ऊर्ध्वजिह्वास्तो भ्रुवौ यस्य च विमुच विच्युते कंटकैश्चात् आचिता जिह्वा यथा प्रेता तथैव च। अत्यंत अंतिम अवस्था में, व्याधि की अंतिम अवस्था में, जिसके व्यावृत्त मूर्धम, व्यावृत्त का अर्थ है जो उसके शिर, मूर्धा, जिह्वा और आस्य ये टेढ़े मेढ़े हो चुके हैं, मतलब विकृत हो चुके हैं। ऐसा मुख ऐसा हुआ है, टेढ़ा हो चुका है। मुख, जिह्वा और आस्य, मूर्धा मतलब शिर, शिर, जिह्वा और अमुख ये टेढ़े हो चुके हैं। भ्रुवौच विमुच्यते, ये भ्रू जो है ये अपनी जगह छोड़ के उसका प्रोलैप्स हो चुका है, जिसका जो एक इसकी कंडीशन है ये ऐसे आगे या नीचे गिर गई है। और उसके साथ देखिए ये कौन सी नर्व का डिसफंक्शन हो सकता है, सोच सकते हैं। फेशियल नर्व का प्रॉब्लम हो सकता है, फेशियल नर्व पाल्सी या फिर फेशियल नर्व के कोई भी और प्र, और जो विकृति है उसमें हो सकता है। और कंटकई आचिता, कंटकई आचिता मतलब आ, उसके जिह्वा पे अलग अलग प्रकार के कंटक उत्पन्न होते हैं। कंटक मतलब ऐसे ऊपर शोथ, छोटे छोटे शोथ उत्पन्न हुए हैं, वो व्यक्ति प्रेत के समान है। आगे शेफश्च अत्यर्थम उत्सिक्तम निःसृतो वृषणो वृषम, उत्सिक्त मतलब अंदर जा चुका है। जिस पुरुष व्यक्ति का शेफ मतलब आ, उसका शीर्ष्ण जो है वो अंदर जा चुका है, अंदर जा उल्टा हो चुका है। और वृषण निःसृतः मतलब वृषण जो एक स्क्रोटम में जो रहते हैं वो निसृत मतलब उसका प्रोलैप्स हो चुका है। अतश्चैव ये विकृता, ये विकृत लक्षण है और वो प्रेत का लक्षण है। और अतो विपर्यासात, इसका विपर्यास उल्टा भी लक्षण मिलता है, किसी रुग्ण में शेफ निसृत हो चुका है, मतलब जो उसका शिश्न है वो निसृत है, मतलब प्रोलैप्स हो चुका है। और वृषणौ उत्सिक्तम, मतलब जो उसका टेस्टिस है वो फिर से अनडिसेंडेड हो चुके हैं, फिर से उसको प्रोलैप, प्रो, क्या कहते हैं उसको, फिर से वो ऊपर जा चुके हैं। ऐसा अगर लगता है तो वह भी अगर अंतिम अवस्था में उत्पन्न होता है तो वो अरिष्ट लक्षण है। हाँ, एनिमल्स में सवाल पूछा गया है कि एनिमल्स में भी अरिष्ट लक्षण उत्पन्न होते हैं, पर हमारा शास्त्र ये मनुष्यों के वर्णन करने के लिए है, इसलिए उनका यहाँ पे वर्णन नहीं किया है। उनके अलग Ayurveda थे, जैसे हस्तायुर्वेद, अश्वायुर्वेद, ऐसे उनके भी शास्त्र उस समय में थे, उनमें यह वर्णन शायद उन्होंने किया होगा। आज ये ग्रंथ हमें प्राप्त नहीं होते। आगे है निचितम यस्य मांसम स्यात् त्वगस्थिषु एव दृश्यते क्षीणस्य अनशनतः तस्य मासम आयु परम भवेत्। जिस व्यक्ति ने अनशनतः खाना छोड़ दिया है और क्षीण हो चुका है, ऐसे व्यक्ति में जिसका खाना छोड़ने पर और क्षीण होने पर निचितम मांसम, मांस पूरा क्षीण हो चुका है और त्वगस्थिषु एव दृश्यते, सिर्फ त्वचा और अस्थि शेष रहे हैं, ऐसा दिखाई देता है। जैसे कोई अस्थियों का पिंजर है वैसा दिखाई देता है, तो वो व्यक्ति एक मास से पहले मरने वाला है, ये निश्चित समझिए। तत्र श्लोकः इदम लिंगम अरिष्टाख्यम अनेकम अभिजज्ञवान Ayurveda विदित इति आख्याम लभते कुशलजनः। जो कुशल व्यक्ति इन अरिष्ट लक्षणों को ठीक तरह से समझता है उसको आयुर्वेदविद यह संज्ञा प्राप्त होती है। इति अग्निवेश कृत तंत्रे चरक प्रतिसंस्कृते इंद्रिय स्थाने पन्नरुपीयम् इंद्रियम नाम सप्तमो अध्यायः। हमने छह और सात अध्याय देखे। छठे अध्याय में उपद्रवों का, अरिष्टों का, सूचक उपद्रवों का वर्णन है और सातवें अध्याय में छाया, प्रतिच्छाया और प्रभा इनके विकृति के लक्षण है और उनके उसके प्रसंग से उनका वर्णन किया है। जो वर्णन सूत्र स्थान में या शारीर स्थान में नहीं किया है वो यहाँ किया गया है। उसके साथ में कुछ और आहार के संदर्भ से और कुछ शारीर अवयवों के संदर्भ से कुछ अरिष्टों का वर्णन किया। मैं फिर से एक बार कहना चाहूंगा कि जहां पे फैसिलिटीज अवेलेबल है ऐसे इंस्टीट्यूट्स में इन अध्यायों पर और अध्याय होने की जरूरत है, और अध्याय अध्ययन होने की जरूरत है और वो क्लिनिकली अध्ययन होना ज्यादा जरूरत है। इतना कहकर मैं मेरे, मेरे अल्पमति से मैंने यहाँ ये वर्णन करने की, करने का प्रयास किया है। अगर मुझसे कुछ गलती हो गई हो तो कृपया मुझे माफ कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। कल सुबह ग्यारह बजे हम अगले अध्याय लेकर फिर से मिलेंगे। तब तक के धन्यवाद।